Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं आखिरी वीडियो लेक्चर हमारी लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट की वीडियो सीरीज का, जिसमें हमने कवर किए टोटल थर्टी सेक्शन जो आज की कंप्लीट हो जाएंगे और ये पूरा एक्ट हमने खत्म कर दिया। यानी कि अगर आप ये पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप हमारे पुराने पार्ट्स को देखिए, एक प्लेलिस्ट ऑलरेडी क्रिएटेड है जिसमें आपका लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट के सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। अगर इस पूरे एक्ट को पढ़ने के बाद भी अगर आपको लगता है कि कोई स्पेसिफिक पार्ट या सेक्शन है जहां से आपको सबसे ज्यादा डाउट आ रहा है, या अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको एक सैंपल एम सी क्यूज भी चाहिए कि इस एक्ट से पर्टिकुलरली क्वेश्चंस कैसे आते हैं, तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम आपके लिए वो प्रोवाइड कर देंगे। फिलहाल हम आगे बढ़ते हैं और इस एक्ट को खत्म करते हैं। लेकिन इसको खत्म कर लेने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि I hope हमारे चैनल पे जो डेली हंड्रेड एम सी क्यूज के लाइव चल रहे हैं उसको आप फॉलो अप में ले रहे हैं और आप उसको रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं। और उसके साथ ही साथ कमिंग संडे को, यानी कि अगले केवल तीन दिनों के अंदर जो एक स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है जो Competition Community ऑर्गेनाइज कर रहा है, जिसमें बहुत सारे एक्साइटिंग गिफ्ट्स और बहुत अच्छी स्कॉलरशिप्स हैं, I hope आप उसको परस्यू कर रहे हैं और फॉलो कर रहे हैं। और अगर आपको नहीं पता है तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं, पास्ट लाइव स्ट्रीम्स में एक लाइव आज भी हुआ था और कल भी एक लाइव शेड्यूल्ड है जहां पे मैं लाइव आऊंगा दोपहर को बारह बजे और आपको बताऊंगा किसके बारे में। आपको बताऊंगा तीन लॉ के डिफरेंट सब्जेक्ट्स में, जिसमें से एक होगा लीगल अवेयरनेस का टॉपिक, यानी कि लीगल जी के का टॉपिक, और उससे रिलेटेड हम लोग लाइव एम सी क्यूज सॉल्व करेंगे। और यही जो हमने पाँच सौ M C Qs in the given period of time हमने सॉल्व किए हैं, स्कॉलरशिप टेस्ट में सत्तर परसेंट क्वेश्चंस इन्हीं से आने हैं, तो ये अपॉर्चुनिटी आपको मिस नहीं करनी है। तो ये आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी। अब हम इस एक्ट को खत्म करने की तरफ आगे बढ़ते हैं, क्योंकि ये एक्ट में ऑलरेडी हमारे तीन चार वीडियोस हो चुके हैं। अब हमें इसको खत्म करना है और नेक्स्ट एक्ट की तरफ बढ़ना है। और यहां से मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आपको नेक्स्ट एक्ट कोई स्पेसिफिक चाहिए, यानी आपको लगता है कि कोई माइनर मुझे खत्म करना है, जैसे कि कुछ बच्चे मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर एक कल्पेबल होमिसाइड वर्सेस मर्डर के ऊपर वीडियो लेके आइए क्योंकि हमें उसके ऊपर डाउट है, तो वो भी हम बहुत जल्दी आपके लिए लेके आएंगे। अगर आपका भी ऐसा कोई डाउट या क्वेरी है या दिमाग में कोई एक ब्लॉकेज है लॉ के किसी टॉपिक से रिलेटेड, तो आप हमें बता सकते हैं, वो हम आपके लिए लेके आएंगे। फिलहाल हम जल्दी से खत्म करते हैं किसको, चैप्टर सेवन को। चैप्टर सेवन किस बारे में बात करता है उससे पहले ये जान लेते हैं कि इससे पहले हमने क्या पढ़ा। तो उससे पहले हमने क्या पढ़ा था, उससे पहले हमने सेक्शन बाईस पढ़ा था। उससे पहले हमने क्या पढ़ा था कि कौन कौन एंटाइटल्ड है। उससे पहले हमने क्या पढ़ा था कि ये जो परमानेंट लोक अदालत है वो क्या होती है, यानी परमानेंट लोक अदालत और कौन कौन लीगल सर्विस के लिए एंटाइटल्ड है, फंड्स कहाँ से आते हैं ये, और नालसा, सालसा और डालसा का और तालुक लीगल सर्विस कमेटी का स्टैब्लिशमेंट क्या है, ये हमने सीरीज में पढ़ा था। और उससे पहले हमने डेफिनेशंस पढ़ी थी। अब हम आ गए हैं आखिरी में। क्या लिखा हुआ है ये, मिसलिनियस। मिसलिनियस का मतलब क्या है? मिसलिनियस का मतलब केवल इतना है कि एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो कि किसी सेक्शन के किसी पार्ट में नहीं डाली गई, ये कंबाइंड है, इन अ होल है, यानी कि अलग अलग सेक्शन के अलग अलग पार्ट से एक ऑर्डर में लगा दिए गए हैं चीजें जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए, स्पेशल इंफॉर्मेशन, एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। जल्दी से देखने की शुरू करते हैं।
मैं आपको एक बार चीज यहीं से बता देना चाहता हूं कि इन सेक्शंस को पूरा रीड करने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी अगर आप केवल इसकी हेडिंग को पढ़ेंगे। जो चीज यहां लिखी हुई है, जो चीज सेंट्रल अथॉरिटी यानी कि नालसा के लिए लिखी हुई थी, वही सेम चीज सालसा पे अप्लाई हो जाएगी। फर्क क्या होगा, नालसा की जगह सालसा आ जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट की जगह स्टेट गवर्नमेंट आ जाएगा। इसलिए टाइम हम वहां वेस्ट नहीं करेंगे, हम केवल कॉन्सेप्ट को पकड़ के चलेंगे और हमारा डाउट क्लियर होता जाएगा। ये क्या कह रहा है, members and staff of authorities, committees and Lok Adalat. अब हमने इससे क्या समझ लिया, एक चीज हमें यहीं से एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं कि इसका मतलब इस एक्ट में कौन कौन सी चीज दी हुई है। अथॉरिटीज जैसे कि नालसा, सालसा और डालसा, कमिटीज जैसे कि Taluk legal service committee, high court legal service committee, supreme court legal service committee, और लोक अदालत जिसको हमने दो टाइप से पढ़ा था, एक होती है लोक अदालत जो सब लोग ऑर्गेनाइज कराते हैं और एक परमानेंट लोक अदालत होती है जो कि गवर्नमेंट बाय नोटिफिकेशन डिक्लेयर करती है। ठीक है sir. To be public servants, अब ये कह रहा है कि जो मेंबर और स्टाफ हैं इन अथॉरिटीज के, इन लोक अदालत के और इन कमिटीज के, उसके मेंबर्स स्टाफ क्या होंगे, वो पब्लिक सर्वेंट कहलाएंगे। किसके बेस पे कहलाएंगे? पब्लिक सर्वेंट हम कहां पढ़ते हैं, आईपीसी में कहीं पढ़ते हैं क्या? देखते हैं क्या कह रहा है ये। ये कह रहा है the members including member secretary और as the case may be secretary the centre of the central authority, the state authority, the district authority, the supreme court legal service committee, high court legal service committee, taluk legal service committee and officers and other employees of such authorities committee shall be the member or, or the member of the Lok Adalat or the persons constituting permanent Lok Adalat shall be deemed to be a public servant. ये अंडरलाइन कर लीजिए, बस यही इंपॉर्टेंट है, वो पब्लिक सर्वेंट कहलाएंगे। और क्या कह रहा है, किसके एम्बिट में कहलाएंगे? सेक्शन इक्कीस सर आईपीसी का मैंने आपसे पूछा था अभी, सेक्शन इक्कीस आईपीसी का खोल के देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। उसके एम्बिट में जो पब्लिक सर्वेंट कहलाता है वही कहलाएंगे ये लोग भी। ये पॉइंट क्लियर है, I hope आपको क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं सर नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। नेक्स्ट सेक्शन क्या है? नेक्स्ट है हमारा सेक्शन नंबर चौबीस। किसके बारे में बात करता है? Protection of action taken in good faith. अब ये जरा इंपॉर्टेंट है, इस कॉन्सेप्ट को जरा आप समझ लीजिए। यहां पे बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, कैसे होगा? सिर्फ अगर इसको पढ़ेंगे तो लगेगा कि नहीं कंफ्यूजन नहीं हो सकता, लेकिन मैं अभी आपको बताऊंगा कि कंफ्यूजन कैसे हो सकता है। देखिए, protection of action taken in good faith, पहले गुड फेथ को अंडरलाइन करिए और फिर प्रोटेक्शन को अपनी बेयर एक्ट में अंडरलाइन कर लीजिए। यानी प्रोटेक्शन की बात कर रहा है, लेकिन जब एक्शन गुड फेथ में हुआ हो केवल तब। नो सूट, प्रोसिक्यूशन और अदर लीगल प्रोसीडिंग, यानी कि सूट प्रोसिक्यूशन दोनों ही नहीं और कोई और भी लीगल प्रोसीडिंग किसी ऐसे पर्सन के अगेंस्ट नहीं होगी जो इन कैटेगरीज में दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है देखिए जरा, the central government और स्टेट गवर्नमेंट, यानी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई सूट या प्रोसीडिंग फाइल नहीं होगी। Patron in chief, executive chairman, member और मेंबर सेक्रेटरी ऑफ ऑफिसर्स और other employees of central authority, यानी नालसा के जितने भी ऑफिसर्स हैं वो सब, सालसा के जितने ऑफिसर्स हैं वो सब, लीगल सर्विस कमेटी और जो भी कमेटी है उसके जो ऑफिसर्स हैं वो। और क्या कह रहा है, और कह रहा है जितने भी patron in chief, executive chairman, अलग अलग जो इस एक्ट के तहत जितनी भी बॉडीज हैं उसके चेयरमैन, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, पैट्रन, उन लोगों को क्या होगा, उनके अगेंस्ट कोई सूट या केस फाइल नहीं होगा। अब कुछ लोग बोलेंगे कि सर ये तो कैसी बात हो गई, इसका मतलब जो भी पर्सन उस पोजीशन को होल्ड कर देगा उसके अगेंस्ट कोई केस ही नहीं हो सकता। दो चीजें यहां से अपने दिमाग में एक्सट्रैक्ट कर लीजिए। पहली ये कि जो भी यहाँ पे पर्सन है जिसकी बात यहाँ करी जा रही है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, किसी का नाम लिखा है क्या यहाँ पे, क्या यहाँ पे किसी का नाम लिखा है? इस बात को जरा सोच के देखिए।
मैं पेन का कलर बदलता हूं, आपको सबकी क्लियरली हाईलाइट करूंगा। यहां लिखा हुआ है पैटर्न इन चीफ, यहां लिखा है एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, यहां लिखा है मेंबर, यहां लिखा है मेंबर सेक्रेटरी। यहां देखते हैं, यहां पे भी सेक्रेटरी, चेयरमैन और क्या लिखा हुआ है सर, ऑफिसर्स। ये सब के सब पोस्ट और डेजिग्नेशन है। यानी कि पहली बात क्या कर रहा है, जब कोई person executive chairman, patron in chief, officers, member की किसमें पोजीशन में, उस पोजीशन को होल्ड कर रहा है, उस कैपेसिटी में काम कर रहा है, तो उस कैपेसिटी में उसके अगेंस्ट कोई ट्रायल या कोई केस फाइल नहीं होगा। लेकिन ये भी क्या है, अनएम्बिगुअस बात है, ये अभी तक प्रिसाइज नहीं हो पा रहे हैं हम, क्योंकि ये भी अभी भी गलत है, ये अभी भी लॉ के हिसाब से सही चीज नहीं चल रही है। तो सही चीज क्या है सर, वो है नीचे यहां, for anything which is in good faith done or intended to be done under the provisions of this act or any rule or regulation made there under। यानी कि जो ऐसे एक्शंस जो किए गए हों उस कैपेसिटी में, यानी कि कोई पर्सन है उसके अगेंस्ट तो केस हो सकता है, जब वो उस कैपेसिटी में फंक्शन कर रहा था, इसका मतलब आप ये समझिए कि अगर कोई एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है, वो अपनी चेयर पे जब है, जब वो अपने फंक्शंस को परफॉर्म कर रहे हैं, उस समय उन्होंने कोई ऐसे एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन लिए जिससे आप ये नहीं कह सकते कि उनका एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन गलत है, इसके ऊपर चैलेंज हो सकता है, लेकिन वो एडमिनिस्ट्रेटिव उनका जो पूरा प्रोसेस है वही गलत था, इसके ऊपर केस आप शायद ना कर पाए। ऑल्दो वो जब घर जाते हैं और घर जाते वक्त किसी को गाड़ी से ठोक देते हैं तो वो इसका सिक्योरिटी नहीं ले पाएंगे कि सर मुझे तो ये सिक्योरिटी मिली हुई है कि मेरे अगेंस्ट कोई प्रोसिक्यूशन फाइल ही नहीं होगा। ऐसा नहीं है सर, उनके अगेंस्ट केस फाइल होगा, केवल इस कैपेसिटी में जब तक वो है तब तक फाइल नहीं होगा, ठीक है। और वो कह रहा है कि तब तक जब तक गुड फेथ में लिया गया हो और intended to be done under the provisions of this act, या इस एक्ट के प्रोविजंस के तहत वो काम करने की सोच से काम कर रहे थे, लेकिन ऑल्दो वो हो ना पाया हो या किसी कारणवश गलत हो गया हो, तो उनके अगेंस्ट कोई सूट फाइल नहीं हो सकती। ठीक है सर, एकदम क्लियर सी बात है। पच्चीस को पढ़ने की कोशिश करते हैं, पच्चीस क्या कह रहा है देखते हैं। Act to have overriding effect. अच्छा, ओवरराइडिंग इफेक्ट का मतलब क्या है? The provisions of this act shall have effect notwithstanding anything inconsistent, इसको अंडरलाइन करते हैं, therewith contained in any other law for the time being in force or any instrument having effect by virtue of law other than this act. क्या कह रहा है सर, इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करिए प्लीज, हमें तो समझ नहीं आया। The provisions of this act, यानी कि इस एक्ट के यहां से ब्रेक करते हैं डेफिनेशन को, इस एक्ट के जितने भी प्रोविजंस है shall have effect notwithstanding anything inconsistent therewith contained in any other law, यानी कि कुछ और इनकंसिस्टेंट किसी और लॉ में दिया हुआ है तो उसके साथ स्टैंड नहीं करेंगे for the time being in force or any instrument having effect by virtue of law other than this act. समझ में आ गई बात? ये बस इतनी सी बात कर रहा है जो हर एक्ट में दिया होता है कि ये इसके जो प्रोविजंस है वो not with standing किसी और प्रोविजन के साथ नहीं करेंगे जो इफेक्ट में ना हो, स्टैंड नहीं करेंगे। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स पे आते हैं। ट्वेंटी सिक्स किसके बारे में बात करता है? पावर टू रिमूव डिफिकल्टीज। कितना मतलब सुलझी हुई सी बात कर रहा है कि मतलब NALSA, SALSA, legal service authorities भी लगता है परेशान है, किसी डिफिकल्टी को हटाने की बात कर रहे हैं, चलिए जरा इनकी मदद करते हैं। If any difficulty arises in giving effect to the provisions of this act, यानी कि अगर किसी प्रकार की कोई समस्या आ गई किस चीज को, इस एक्ट के अंतर्गत दिए गए प्रोविजंस को इफेक्ट में लाने में, तो the central government may by order published in official gazette, यानी कि उस केस में सेंट्रल गवर्नमेंट, एक्ट क्या है, सेंट्रल है, तो किस लिए सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, ऑर्डर पब्लिश करेगी ऑफिशियल गजेट में। ऑफिशियल गजेट क्या होता है, एक तरह का गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन समझ लीजिए, गवर्नमेंट का एक तरह का अखबार है कि गजेट में सारी चीजें निकलती हैं, ठीक है। Make such provisions not inconsistent with the provisions of this act as appear to it necessary for expedient for removing the difficulty, यानी कि अगर किसी प्रकार की कोई समस्या, कोई डिफिकल्टी आ रही है, कोई आपकी प्रॉब्लम आ रही है बीच में, तो उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकती है, एक ऑर्डर निकाल सकती है। और उस ऑर्डर को कैसे निकालेगी, गजेट से निकालेगी, लेकिन वो ऑर्डर भी ऐसा होना चाहिए जो इस एक्ट के प्रोविजंस के साथ इनकंसिस्टेंट ना हो, इसके साथ जुड़ा हुआ हो, ठीक है। किस लिए करेगी, ताकि वो डिफिकल्टी हट जाए। अब ये प्रोवाइजो पढ़िए, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है ये, provided that no such order shall be made after the expiry of a period of two years. Most important, यानी कि ये समय बीत चुका है। इस एक्ट के कंसिस्टेंसी में आने से, यानी कि इस एक्ट के मोशन में आने के बाद से, जब से ये एक्ट हमारा लागू हो गया उसके बाद से दो साल तक ये चीज करी जा सकती थी। दो साल तक आपको समझ में आ जाएगा कि इस एक्ट का कोई ऐसा प्रोविजन है जो रियल लाइफ इंप्लीकेशन में क्या है, रियल लाइफ प्रैक्टिकलिटी में डिफिकल्टी क्रिएट कर रहा है, उसको और ज्यादा इजी गोइंग करना पड़ेगा। आपको अगर तब तक पता नहीं चला तो अब आप इसके बेस पे कोई चेंज नहीं कर सकते हो। कब से, दो साल कब से, ये क्वेश्चन बन सकता है। दो साल कब से, जिस तारीख से उसको प्रेसिडेंट की असेंट मिली थी, यानी असेंट मिलने के ठीक दो साल बाद तक आप क्या कर सकते हैं। अभी आखिरी में हम देख लेंगे प्रेसिडेंट से असेंट कब मिली, तो हम एग्जैक्टली दो साल काउंट कर लेंगे, ठीक है सर। अब क्या कह रहा है सेक्शन नंबर सत्ताईस, सत्ताईस की तरफ बढ़ते हैं। सत्ताईस जैसा मैंने आपको बोला थोड़ा बड़ा सा है, आपको ऐसे थोड़ा सा देख के लगेगा अरे भाई ये क्या कहना चाह रहा है, कुछ नहीं कहना चाह रहा है। Power of central government to make rules, यानी कि इस एक्ट के अंदर जहां जहां कहीं पे भी सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर्स के बारे में बात किया कि वो रूल बना सकती है, वो यहां पे मेंशन्ड है और उसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा भी है। क्या कह रहा है, the central government in consultation with the chief justice of India. ये मैंने हमेशा आपको बताया है इस एक्ट में कि जब भी सेंट्रल गवर्नमेंट के कोई रूल बनाएगी तो यहाँ पे बिना चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी बिना सी जे आई की कंसिस्टेंसी या बिना उनके अप्रूवल के नहीं बनाएगी। और सालसा जो है, यानी कि जब कभी भी स्टेट गवर्नमेंट बनाएगी या सालसा कुछ बनाएगी तो वो सालसा के तो chairman already chief justice state के होते हैं। जब स्टेट गवर्नमेंट कोई रूल बनाएगी तो वो बिना स्टेट के चीफ जस्टिस के कंसल्टेशन के नहीं बनाएगी, ठीक है। क्या कह रहा है, by notification make rules to carry out the provisions of this act, यानी कि समय समय पे देखिए कानून बदलता है, समय समय पे जरूरतें बदलती हैं, तो सेंट्रल गवर्नमेंट उसके लिए चीजें चेंजेस कर सकती है, लेकिन वो चीजें क्या है, नोटिफिकेशन से डिक्लेयर करेगी, चीफ जस्टिस के सहमति के साथ वो चीजें डिक्लेयर होंगी। और इस प्रोविजन जो है, इस एक्ट के प्रोविजंस के कंसिस्टेंसी यानी उनको कॉम्प्लीमेंटिंग, उसके साथ पैरेलल चलनी चाहिए, परपेंडिकुलर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। In particular and without prejudice to the generality of the Foregoing power such rules may provide for all or any of the following matters namely, यानी इनमें से कोई एक या इनमें से लगभग सारे क्या है उन मैटर्स पे ये रूल्स हो सकते हैं। पहला क्या है, the number, experience and qualification of other members of the central authority under clause C of subsection two of section three, यानी कि सेक्शन थ्री के सब सेक्शन टू के क्लॉज सी के बारे में बात कर रहा है, जो मैंने बताया ऑलरेडी डिस्कस्ड है उन्हीं के बारे में बात कर रहा है। ये सब सेक्शन थ्री के बारे में बात कर रहा है, किसके, सेक्शन थ्री के। क्या कह रहा है, the experience and qualification of member secretary, the term of office, the number of officers and other employees, the conditions of service and the salary, the number of experience and qualification of member of the Supreme Court Legal Service Committee. अब ये देखिए, इसको आप पढ़ लीजिए, ये किस बारे में बात कर रहा है, Supreme Court Legal Service Committee. इसके बारे में भी चेंजेस कौन करता है, नालसा और सेंट्रल गवर्नमेंट, यही दो ही करेंगी, कोई और थर्ड पार्टी नहीं है। तो ये आपको एक बार रीड करना है और आप केवल इतना रीड कर देंगे। अगर आपके पास बेयर एक्ट नहीं है तो आप केवल पॉज करिए और उसको रीड करिए, आप समझ जाएंगे। इसमें एक्स्ट्रा में और कुछ बताने जैसा नहीं है। H I J K L M तक है sir. The number of officers and other employees, यानी कि ऑफिसर्स और अदर एम्प्लॉइज के बारे में बात कर रहा है Supreme Court Legal Service Committee में। एनुअल इनकम के बारे में बात कर रहा है, कौन सी एनुअल इनकम के बारे में बात हो रही है, ऑफिसर्स की एनुअल इनकम के बारे में बात नहीं हो रही है। जो अपर लिमिट सेट हुई थी एनुअल इनकम के लिए, जो जिन लोगों को लीगल एड मिलेगी, क्या था मैंने आपको बताया था, छत्तीसगढ़ के लिए डेढ़ लाख रुपए, मध्य प्रदेश के लिए दो लाख रुपए, महाराष्ट्र के लिए तीन लाख रुपए। ये आपको अगर अपने स्टेट का भी जानना है, अगर आपका स्टेट इस लिस्ट में नहीं है तो आप नालसा की वेबसाइट पर जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। The manner in which accounts, यानी कि अकाउंट्स किस तरह से मैनेज किए जाएंगे, किसके, सेंट्रल अथॉरिटी, स्टेट अथॉरिटी और डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी, यानी नालसा, सालसा और डालसा के। फिर क्या कह रहा है, experience and qualification for persons of Lok Adalat organised by the Supreme Court. Lok Adalat के जो मेंबर्स हैं, जो लोग उसको ऑर्गेनाइज करवाएंगे उसके मेंबर्स होंगे, उनकी क्या क्वालिफिकेशन है। अदर मैटर जो भी दिया हुआ है, और क्या है, other terms and conditions of appointment, any other matter which is to be may be prescribed, यानी कि जितना हमने यहाँ पे पढ़ चुके हैं ऑलरेडी वही चीजें लिस्ट आउट है, आप उसको पढ़ेंगे आपके दिमाग में वो क्लियर हो जाएगा। अब देखिए हमने सेंट्रल गवर्नमेंट का पढ़ा, अब उसी के नीचे स्टेट गवर्नमेंट का आ गया। ये लगभग सेम है किससे, जो हमने सेंट्रल गवर्नमेंट का पढ़ा उससे। पढ़ के देखते हैं वहां पे हमने क्या फर्क पढ़ा था। वहां हमने पढ़ा था कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कैसे बनाती है रूल्स, वो बनाती है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की कंसल्टेशन से। यहाँ क्या है, the state government में in consultation with the Chief Justice of High Court. फर्क सिर्फ इतना है, बाकी चीजें सेम है। By notification make rules to carry the provisions of this act, similar sir, same है, कोई दिक्कत नहीं है। The number, experience and qualifications of other members of the state authority, member की state authority, power of function, term of office, the number of officers, conditions of service, salary, allowances, the experience and qualification, किसके, High Court Legal Service Committee के। बस ये ध्यान रखिएगा, सालसा में एक चीज एक्सक्लूसिव क्या हो जाती है, सालसा में High Court Legal Service Committee है, यानी कि जब हम कभी स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं तो वो High Court Legal Service Committee के बारे में बात करेगी, और जब हम सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बात कर रहे हैं तो Supreme Court Legal Services Committee के बारे में बात वो करेगी। ठीक है सर, ये पॉइंट्स हमें क्लियर हैं, इनमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको समझ नहीं आएगा। The number of officers and other employees, the number, experience and qualification of members of district authority, यानी कि district legal service authority, the numbers of district authority, सब इसके बारे में बात कर रहा है।
ठीक है, यानी कि जो अलग अलग मेंबर्स जो जो हो सकते हैं उनके बारे में यहाँ बात हुई है। आखिरी में आते हैं जो आपको समझना है, क्या any other matter which is to be may be prescribed. इसको आप रीड करिए और उसके अलावा एक पॉइंट आपको हमेशा ध्यान रखना है कि इसके अलावा जो उसको ठीक लगे, जो इस एक्ट के कॉम्प्लीमेंटिंग नेचर का हो, एक्ट के अगेंस्ट ना हो, उसके तहत भी स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो चेंजेस ला सकती है। अब जरा देख लेते हैं पावर्स ऑफ सेंट्रल अथॉरिटी। ये हमारा है कौन सा section? Second last section, power of central authority to make regulations. क्या कह रहा है ये, इसको एक बार देखते हैं। ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है, ये सेक्शन को आप ध्यान रखिएगा, इससे रिलेटेड डायरेक्टली क्वेश्चन आ सकता है इसके टाइटल से। The central authority may by notification make regulations not inconsistent with the provisions of this act. हर जगह पे ये इस्तेमाल हुआ है, आप बना सकते हैं, आपको पावर दी गई है, लेकिन इस एक्ट के इनकंसिस्टेंट यानी कि इस एक्ट के खिलाफ नहीं हो सकता। And the rules made thereunder to provide for all matters for which the provisions is necessary or expedient or expedient for the purpose of giving effect to the provisions of this act. यानी कि आप उस जगह पे रूल बनाएंगे जहां पे आपको जरूरत है, जहां पे आपको लगता है इस एक्ट के प्रोविजंस को रियल लाइफ में प्रैक्टिकलिटी में लाने के लिए आपको एक रूल बनाने की जरूरत है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, रूल बनाएंगे। In particular and without prejudice to the generality of the foregoing power, such regulations may provide for all or any of the following matters. फिर से वही मैटर्स आ गए सर, लेकिन ये कम है तो दो ही है, पढ़ लेते हैं। The power and function of the Supreme Court Legal Service Committee, हमें पता है, हमने इससे पहले वाले सेक्शन में भी देखा था। The term of office and other conditions relating there to the member secretary of the Supreme Court Legal Service Committee, यानी कि दोनों बातें हो रही हैं Supreme Court Legal Service Committee के लिए, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं पावर किसकी, नालसा की। Supreme Court Legal Service Committee किसके साथ आती है, नालसा के साथ कॉम्प्लीमेंटिंग आती है, ठीक है। और उसके साथ क्या लिखा हुआ है, power of state authority to make regulations, ये भी हमको पता है सर, इसमें भी ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी हम देख लेते हैं क्या कह रहा है भाई ये। ये कह रहा है the state authority may by notification make regulations जो इनकंसिस्टेंट नहीं होंगे इस एक्ट के साथ। यहाँ आ गया स्टेट अथॉरिटी मतलब क्या है, सालसा। ये आपको I hope पता हो और याद हो, स्टेट अथॉरिटी का मतलब है सालसा, क्योंकि अगर आपको नहीं पता है तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। In particular and without prejudice to the generality of foregoing power, इन इन चीजों में वो चेंज कर सकती है। किस किस को कर सकती है, High Court Legal Service Committee, ठीक है sir. Other functions performed by state authority, यानी कि सालसा के जो अदर फंक्शंस हैं उनके बारे में बात करेगी। Number, experience and qualification of members के बारे में बात करेगी, ठीक है। High Court Legal Service Committee फिर से उसके बारे में बात हो रही है। उसके बाद क्या कर रहा है, सेक्रेटरी या जो अदर मेंबर्स हैं, हाई कोर्ट के ऑफिसर्स हैं, High Court Legal Service Committee के ऑफिसर्स हैं, उनके बारे में बात कर रहा है। ये केवल रीडिंग की चीज है, इसमें आप पढ़ेंगे और आपको डाउट भी नहीं आएगा, आप पूरी लाइन भी शायद ना पढ़ें और आप आगे बढ़ जाएंगे कि हाँ ये मुझे समझ में आ गया है। और ये है हमारा आखिरी सेक्शन जो कि है laying of rules and regulations. क्या कह रहा है ये, Laying of rules and regulations. Every rule made under this act by the central government and every regulation made by the central authority thereunder shall be laid as soon as may after it is made before each house of parliament. Her house of parliament में इसके जो भी rule बनेंगे वो lay down किए जाएंगे और while it is in session for a total period of thirty days which may be compromised in one session or in two or more successive sessions, and if before the expiry of the session, immediately following the session or the successive session aforesaid, both houses agree in making any modification in the rule or regulation of both the houses agree that the rule or regulation should not be made, the rule or regulation shall thereafter have effect only in such modified form to be of, आगे पढ़ लें, to be of no effect as the case may be. So however that any such modification or annulment shall be without prejudice to the validity of anything previously done under this regulation. Sub clause two कह रहा है every rule made under this act by a state government and every regulation made by a state authority thereunder shall be laid as soon as may be state legislature. क्या कह रहा है सर ये? आखिरी के सेक्शन ने केवल इतना बोला कि जो भी मॉडिफिकेशंस किए जाएंगे इस एक्ट में और जो भी रूल्स बनाए जाएंगे, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पे हो रहे हैं, यानी कि सेंट्रल अथॉरिटी या सेंट्रल गवर्नमेंट बना रही है, तो वो तुरंत दोनों हाउसेस में लेट डाउन होंगे। मतलब जो भी प्रोसेस है उसका पहले लोअर हाउस फिर अपर हाउस में जाएगा। एक सेशन में थर्टी डेज की टाइम लिमिट है, एक सेशन में खत्म करना है, एक सेशन नहीं हुआ तो सक्सेसिव सेशन में, यानी कि एक सेशन के बाद जो अगला सेशन आया अगला ठीक उसमें करना होगा, और वहां पर जो पार्लियामेंट डिसाइड करेगी कि वो उसको लाना है कि नहीं लाना है वही होगा। सबके लिए कॉमन है, हमें कुछ अलग नहीं है। और स्टेट गवर्नमेंट यानी कि एक ऐसा एक्ट है जिसमें स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों अपने लेवल पे मॉडिफिकेशंस कर रही हैं। स्टेट गवर्नमेंट जो करेगी वो उसको तुरंत कहाँ लाना पड़ेगा, विधानसभा में, यानी कि स्टेट लेजिस्लेचर में लाना पड़ेगा, और वहां जाके उसको क्लियर आउट करना होगा कि ये अडॉप्ट होगा कि नहीं होगा। बस इतनी सी बात कर रहा है। हमने खत्म कर लिया क्या, लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट पूरा का पूरा। I hope आपको वो समझ में आया होगा। अगर हमें जरूरत लगी एग्जाम से पहले आपका क्विक रिवीजन कराना होगा तो एक आधे घंटे का वीडियो लेक्चर लेके आएंगे, इसमें हम पूरा का पूरा बेयर एक्ट को खत्म कर देंगे। पूरा पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं क्योंकि कॉन्सेप्ट आपके क्लियर लेंगे, केवल हमें रिवाइज कराना होगा। कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको जान लेनी चाहिए। आपको सबसे पहले क्या पता होना चाहिए कौन कौन सी बॉडीज काम कर रही हैं। नालसा एक बॉडी है जो काम कर रही है, सालसा एक बॉडी है जो काम कर रही है, डालसा एक बॉडी है जो काम कर रही है। ये सब अथॉरिटीज हैं, इनके ए को अंडरलाइन कर लीजिए, अथॉरिटीज अथॉरिटीज अथॉरिटीज। अब कमिटीज कौन कौन सी है हमारे पास? Supreme Court legal service committee, High Court legal services committee और तालुक लीगल सर्विसेज कमिटी। यहाँ कमिटी, कमिटी और कमिटी। अथॉरिटी क्या है? सुपीरियर होती है कमिटी की, कमिटी अथॉरिटी के अंडर में काम करती है। ये और ये ये दोनों कमिटीज में परमानेंट एंटिटी हैं, जबकि ये जो है एक टेम्पररी एंटिटी है। इसके अलावा आपको ज़्यादा इसमें कुछ नहीं आएगा। सेक्शन ट्वेल्व और थर्टीन को देख लीजिएगा कि कौन कौन से लोग जो हैं वो एलिजिबल हैं किस चीज़ के लिए, लीगल सर्विसेज अडॉप्ट करने के लिए, लीगल सर्विसेज को लेने के लिए। I think इतनी अंडरस्टैंडिंग आपके लिए काफ़ी होगी लीगल सर्विस अथॉरिटीज एक्ट को समझने की। अगर अभी भी कहीं कोई लूप रह गया तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए thank you so much इस प्लेलिस्ट को फॉलो अप करने के लिए। आगे हम आपके साथ जल्दी ही मिलेंगे आगे के नए वीडियो लेक्चर्स में, जहां पे हम एक नए कॉन्सेप्ट को या किसी नए सब्जेक्ट को या किसी नए बेयर एक्ट को डीकोड करेंगे। तब तक के लिए thank you and have a good day.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।